Word of the Day में आप सभी का एक परफिसे स्वागत है हमारा आज का Word of the Day है F-R-A-U-G-H-T और इसे हम प्रेनास करते हैं Fraught इसका Use as an adjective यानि विशेशन की तरह किया जाता है और हिंदी में इसका मीनिंग होता है व्याकुल इसका एक और मीनिंग होता है भारपुरून या भैबीत पर आज हम इसका Use हिंदी में व्याकुल के मीनिंग में सीखेंगे English में इसकी definition होती है causing or having extreme worry और anxiety Synonyms की बात करें तो वो हो सकते हैं disturbing, unsettling, distressing या tense Antonyms हो सकते हैं coming, comfortable, easy या peaceful Synonyms और Antonyms की बात आईए चानते हैं कि किस तरह से आप Fraught word का use sentence में करेंगे There is no need to look so fraught इतना व्याकुल तिखने की कोई जरूरत नहीं है मतलब उसे बहुत ज़्यादा anxiety है, extreme worryness है तो उसके लिए हमने यूज किया Fraught word का अब आप चल्दी से comment section में मुझे Fraught word से एक sentence बना कर जरूर बताईए इसका use आप आप adjective की तरह करेंगे ऐसी ही नए और interesting words के लिए हिनखोश dictionary YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें